किसी भी तरह का यदि आप ऑपरेशन कराने वाले हैं, यदि आप समझ रहे हैं कि उक्त प्रकार की बीमारी बिना ऑपरेशन का ठीक नहीं होगा तो ज़रा ठहरिए। मेरी बात सुनने के बाद में आपको जो मर्जी वही करिएगा। लेकिन यदि बिना ऑपरेशन का यदि आपका कोई बीमारी ठीक हो जाए तो क्या आप चाहेंगे कि दवा से केवल बहुत कम पैसे में आपका बिना ऑपरेशन का परमानेंट बीमारी ठीक हो जाए? हम समझते हैं कि सब कोई ऐसा ही चाहेगा, कोई भी अपने शरीर पर चाकू चलवाना नहीं चाहेगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं YouTube channel GSMP clinic and news में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत। आपको जान के आश्चर्य होगा कि बिना ऑपरेशन का बहुत सारा बीमारी ठीक हो जाता है। आप कल्पना कीजिए कि आप कुछ नहीं देखे होंगे तो मस्सा को दवा से आप गिराते हुए देखे होंगे। मस्सा कई के संख्या में रहता है, आप वहाँ ऑपरेशन का तो सोच भी नहीं सकते हैं। हम एक उदाहरण देने के लिए ऐसे हम बात कर रहे हैं मासा। मासा तो होम्योपैथी के लिए कुछ भी नहीं है, ये कोई बीमारी नहीं है। भले दुनिया में दूसरे पद्धति, दूसरे पैथी के लिए ये एक आज भी रहस्य बना हुआ है कि मासा कैसे ठीक होगा, लेकिन होम्योपैथी के चिकित्सक आसानी से इसे इलाज कर ठीक कर देते हैं। आपके आस पड़ोस अगल बगल में बहुत सारे होम्योपैथिक ऐसे चिकित्सक होंगे, लेकिन 10 से 15 आपको जो बिना ऑपरेशन का आप समझते हैं कि बीमारी नहीं ठीक होगा, वो भी बीमारी ठीक हो सकता है, वो भी बिना ऑपरेशन का बहुत कम खर्च में। यदि आपको फाइलेरिया है, जब हम चिकित्सा नहीं करते थे उस समय एक जो भूंजा बेचता था व्यक्ति, उससे पैर धीरे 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 फूलते फूलते वो बहुत ज़्यादा उसको फूलने लगा और उसके बाद में हाथी पाँव जैसा हो गया और उसके बाद में कितने तरह का उसका ऑपरेशन हुआ, लेकिन संयोग की बात है कि उसको अंत में वो जो रोगी था फाइलेरिया का, वो डेथ कर गया। उसके बाद से उसके फादर हम लोगों के संपर्क में आए, हमारे संपर्क में आए, उसके बाद से इलाज चला। उस वो बिल्कुल उस घर में आज कोई तरह का दिक्कत नहीं है और सभी पेशेंट ठीक है। एक हाई स्कूल के टीचर थे, उनका मदन बाबू नाम था, आज भी है। उनका एक बच्चा पैर से हैंडीकेप था और दूसरे बच्चा को भी पैर में फाइलेरिया हो गया था। डॉक्टर ने उस बच्चे का ऑपरेशन के लिए टाइम लोग दे दिया था और बताया था कि ऑपरेशन कर दिया जाएगा तो इसका पाँव का सूजन चला जाएगा। उसी के बीच में उन्हीं के मैं रास्ते से ही जा रहा था। उनको हमारे ऊपर नज़र पड़ी, वो हमारे बारे में जानते थे और बुलाए उन्होंने और इसके बारे में उन्होंने बताया। हमने कहा, मास्टर साहब के आपके बच्चे को फाइलेरिया है, ये होमियोपैथिक दवा से बिल्कुल ठीक हो जाएगा, इसमें किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं आएगा। आपको जान के आश्चर्य होगा कि हमने होम्योपैथी का दवा फिलारिन टेबलेट, कलाट्रोपिस और ये प्रमुख दवा था। उसके बाद मैंने कुछ चिरैता का मदर टिंचर, कलाट्रोपिस और सोंठ जिंजीबर, इसका हमने उनको ये मदर टिंचर हमने दिया था और हाइड्रोकोटाइल का एक आध खुराक हमने दिया था। उनके बच्चा का वो जो ऑपरेशन के लिए डेट पड़ा था फाइलेरिया का, वो ठीक हो गया। आज भी बच्चा है। आज वो सोच रहे थे उनके दो बच्चे जो थे, एक तो पहले से ही हैंडीकेप था और उसका दूसरा बच्चा भी उनका हैंडीकेप्ड होने के कगार पर था, इसलिए बेहद ही चिंतित थे और शायद सोचते थे। और बीमारी के साथ साथ जिन लोगों को भोगना नहीं रहता है कष्ट, ठीक होना रहता है, भगवान उनको कहीं ना कहीं रास्ता शरण दिखा ही देते हैं। आप भी ऊपर वाले पर भरोसा कीजिए, कहीं आपका अच्छे चिकित्सक से दर्शन हो जाए, भेंट हो जाए, तो हम समझते हैं कि आपका कष्ट बहुत जल्दी दूर हो जाएगा। और उनका बच्चा आज भी ठीक है, दूसरा बच्चा जो अपाहिज होने से बिल्कुल बच गया, आज भी मास्टर साहब मिलते हैं तो बहुत प्रशंसा करते हैं। वो बच्चा बिल्कुल ही स्वस्थ हो गया फाइलेरिया से। तो जो लोग फाइलेरिया, फिलपाँव, हाथी पाँव से जो बिल्कुल चल फिर नहीं सकते हैं, चलते भी हैं तो बहुत दिक्कत होता है, कमी उन लोगों में यही है कि इस बीमारी में बहुत ज़्यादा लेट कर देते हैं। मैं हाथ जोड़कर सभी इस तरह के मरीजों के गार्जियन से, लोगों से जागरूकता फैलाना हम चाहते हैं कि इस ढंग का कहीं भी मरीज देखें फाइलेरिया का तो शुरुआती दौर में ही उन्हें इलाज कराएं। इसमें बिना झंझट का एक दो सप्ताह के अंदर में बीमारी ठीक हो जाता है।
जैसे कि हमने सफ़ेद दाग में हम बताए हैं, उसको भी कई तरह का लोग सर्जरी करते हैं, छोड़ देते हैं धीरे धीरे उसको स्पॉट मानकर, आप सिहुला मानकर, बफदर मानकर, लेकिन आप देखते रहे ध्यान से, कुछ भी हो उसका इलाज आप शुरू कर दें अच्छे चिकित्सक से मिल के। आप अच्छे होम्योपैथिक चिकित्सक से आप मिलते हैं तो इसका समस्या का समाधान अवश्य हो जाएगा। यदि आपके समस्या का समाधान नहीं होता है तो आप nine eight zero one seven five seven five three three यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ संतावन पाँच सौ तैंतीस पर अपने कष्ट का शेयर कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। और इस तरह से कोई भी बड़ा से बड़ा भी गिल्टी हो, कोई बड़ा से बड़ा घाव हो जो ठीक नहीं होता है, कभी आपको चोट लग गया है और सिस्ट का रूप ले लिया है और वहाँ पर कड़ा गांठ बन गया है, उसमें भी होम्योपैथिक दवा अद्वितीय है। और इसके बाद में बहुत सारा मरीज को आप हम लोग ठीक कर सकते हैं होम्योपैथिक दवा से। तो हमारे जानकारी से क्या होगा, यदि इसमें रोगी भी को भी कम से कम जानकारी रखनी चाहिए। यदि इसके बारे में आप जानकारी नहीं रखते हैं तो आपको दिक्कत हो सकता है। पाइल्स के केस में जो 80 साल के वृद्ध हो गए हैं, वो 75 साल थे कि जब थे तब उन्होंने हमसे इलाज कराना शुरू किया था। आज 9-8 साल से वो बिल्कुल ठीक हैं, उनको पाइल्स का ऑपरेशन नहीं कराना पड़ा, इतना सुंदर ज़िंदगी वो जी रहे हैं। और वो कुल्हा क्या बोलता है, ये जो वो मिट्टी का जो बर्तन लोग बनाते हैं, वो जो मिट्टी से ही सारे बर्तन को तैयार करते हैं, कुम्हार लोग हैं, उनका मैंने ट्रीटमेंट किया। आज भी आते हैं, साल में एक बार दवा खाते हैं, वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, उनका खून बिल्कुल रुक जाता है। आप एसिड नाइट्रिक, सल्फर, नक्स भूमिका ऐसी दवा है, लेकिन इससे भी थोड़ा सा हमें लक्षण मिलाकर आगे की सोचनी चाहिए, जिससे कि ये बीमारी बायोकेमी का भी दवा प्रयोग करते हैं, उससे बहुत अच्छा रटेनिया और कुलसोनिया बहुत सारा ग्रुप आप अध्ययन करेंगे तो आपको कोई ना कोई ज़रूर रास्ता मिलेगा, जिससे कि बवासीर भी बिना ऑपरेशन ठीक हो जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और इसमें बवासीर का आप इलाज करा सकते हैं। और बहुत सारे लोग ब्रेन का ट्यूमर है, ब्रेन का ट्यूमर में आपको तरह तरह का चक्कर, तरह तरह का दिक्कत होता है, ये भी अच्छे होम्योपैथिक चिकित्सक से मिलने के बाद में आपका ब्रेन का ट्यूमर भी आसानी से ठीक हो जाएगा। और इसमें आपको यदि किसी बच्चा का कान बहुत दिन से बच बह रहा है और धीरे धीरे और टोरिया हुआ है, कान बहते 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 बहते, तो उसमें भी आपका होमियोपैथिक दवा खूब कमाल करता है। आपके बच्चे का बिना ऑपरेशन का कान ठीक हो जाएगा, आपको भले कितनों दिन से भी बह रहा हो। आँख संबंधित आपका कोई भी सर्जरी आपको कराने से बच सकते हैं। मोतियाबिंद कॉन्टेक्ट किसी भी प्रकार का क्यों ना हो, आपका जो भी है आँख की समस्या होमियोपैथिक दवा से बिल्कुल अच्छा हो जाता है। हाइड्रोसील है, उसको लोग बार बार देखते हैं कि ऑपरेशन करा देते हैं, जबकि हाइड्रोसील बहुत बहुत बढ़िया होमियोपैथिक में दवा है, उससे बहुत लोगों का आसानी से ठीक हो जाता है। इसमें भी कोई कहने वाली बात नहीं है। कलकेरिया फ्लोर है, अन्य तरह के दवा के सहयोग से उसे ज़रूर ठीक किया जा सकता है। अब महिलाओं का बच्चेदानी यूट्रस जो बाहर आता है, लिकोरिया जो के चलते कभी-कभी महिलाओं का डॉक्टर सलाह देते हैं कि आप इसे हटा दीजिए, तो ऐसा कभी भी हिस्टेक्टोमी ना कराएं, यूट्रस को बाहर नहीं निकलवाएं। हमने बहुत ही माने हम क्या बताएं, उसकी खून भी चार ग्राम तक चली गई थी। एक औरत आज भी है, उनका भी ऑपरेशन का डेट पड़ा था, हमने वहाँ पर भी दवा दिया जिससे उनका आज ब्लड बिल्कुल बंद है। मासिक पंद्रह दिन तक रह जाता था, ब्लड इतना आ जाता था, ब्लड खून बहुत कम हो गया था। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि आप साधारण दवा आप सोचते हैं तो बिल्कुल इससे ठीक नहीं होता है, थोड़ा सा इसमें विशेष दिमाग लगाइए। ज़रूरी नहीं है कि हम जो दवा देते हैं आपके मरीज को भी वही सेट करेगा, लेकिन हमारा कहने का मतलब एक आइडिया आपको दे रहे हैं कि यूट्रस का बाहर आना, बाहर जो आता है सिपिया, इलेक्ट्रिफोनोसा, अन्य कोई तरह के दवाओं से यूट्रस को अंदर में ले जाया जा सकता है वो, और बिना किसी रिंग चढ़ाए होम्योपैथिक दवा से वो लोग ठीक हो जाता है। ओवरियन सिस्ट है, ओवरी में यदि सिस्ट आपको हो गया है वो भी ठीक हो जाएगा बिना आपको दवा का। और भी देख लेते हैं। अब हमने अब ओवरियन सिस्ट हो गया आपका। हाँ, सुई एक होता है इंजेक्शन, बच्चों का या बड़ों का देखते हैं कि इंजेक्शन लगाने की वजह से घाव हो जाता है और घाव की वजह से उनका ऑपरेशन करना पड़ता है, जिसे ऑब्सेस कहा जाता है। एक महिला का बाह में सुई देने की वजह से उसका बाह काटने तक ये आ गया था और ये होम्योपैथिक दवा की कमाल है। हमने अर्निका मोंट का प्रयोग किया था, मलहम का प्रयोग किया था, रूटा, सिम्फाइटम, ये बहुत सारे दवाओं के सहयोग से आप बाह कटने से आप बचा सकते हैं किसी महिला का। यदि फाइलेरिया है, फाइलेरिया की वजह से भी किसी को कुछ दिक्कत है तो उन लोगों को भी बचाया जा सकता है। और ओवरियन ब्रेन ट्यूमर आपका, हाँ बवासीर, साइटिका, साइटिका में भी बहुत सारे लोगों को हम देखते हैं कि साइटिका जो होता है इसके चलते भी बहुत लोग ऑपरेशन करा देते हैं। गठिया में कूल्हे बदलवाते हैं, घुटना बदलवाते हैं। अरे होमियोपैथिक दवा पर विश्वास रखिए, कूल्हा घुटना बदलवाने की ज़रूरत नहीं है। यदि एक बार आपका घुटना बदला दिया गया, बदल दिया गया तो फिर उसे आपको फिर बचाना मुश्किल होता है। हमारे माननीय श्रद्धेय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का भी घुटने का ऑपरेशन हुआ था, लेकिन घुटने का ऑपरेशन होने के बाद में और उनका चलना फिरना दिक्कत हो गया था। होमियोपैथिक में लीडम पाल आपको बहुत अच्छी दवा है, रस्टक्स गठिया की बहुत दवा अच्छी दवा है, फाइटोलेका है, कैलकेरिया फ्लोर है, विस्कम एल्बम है, बहुत सारा दवा आपको इस ढंग का मिलेगा जिससे कि होमियोपैथिक दवा से आपको ठीक हो जाएगा। पेट में किसी तरह का ऑब्स्ट्रक्शन है, गांठ है, उसको भी आपको बिना ऑपरेशन के ठीक किया जा सकता है। और इसमें तो गिल्टी का तो कहना ही नहीं है। या अन्य कोई भी बीमारी है जो आपको लग रहा है कि सर्जरी की ज़रूरत है तो कम से कम एक बार ऑप्शन ज़रूर तलाशिए, होम्योपैथी की तरफ आप देखिए और होम्योपैथिक दवा से शायद कहीं आपको अच्छा हो जाए। अगर हम लोग तो देखते हैं कि बिना ऑपरेशन का घाव, बड़े बड़े बलतोड़ घाव में तो आज तक किसी को ऑपरेशन नहीं करानी पड़ी। जब हम पढ़ते थे उस समय जब हम लोग को आइडिया नहीं रहता था दवा तो तो हम लोग एलोपैथ दवा डॉक्टर के पास जाते थे तो वो लोग छोटे छोटे घाव को भी चीरा लगाते थे और उस तरह से हम लोगों को कम से कम एक माह बीस दिन डिस्टर्ब हो जानी पड़ती थी। लेकिन पता उस समय नहीं था, हिपर सल्फर एक दो खुराक से ही, तीन खुराक से ही आपका बलतोड़ घाव जो क्लोज उंड बोलता है, ओपन उनका अलग इलाज है। उंड तीन तरह का होता है, क्लोज उंड जो जिसका मुंह घाव है, वो जो मुंह बंद जिसका रहता है क्लोज उंड हो गया, जो जिसका मुंह खुला है ओपन हो गया, और जिसका जो वाइट है यानी किसी चीज़ से ज़बरदस्ती उसको घाव बन गया है, कोई चिकित्सा द्वारा चाकू मार देना, गोली मार देना, उसको पंचर उंड कहते हैं। इस तरह से लैसरेटेड उंड भी होता है जिसे ज़बरदस्ती कूच जाना या इस ढंग का उसमें कॉज होता है। तो घाव भी आपको एक हो गया closed wound, open wound, punctured wound, lacerated wound, चार तरह का आपका घाव होता है। ये चार किस्म का घाव आप जानेंगे, सबका इलाज में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। हम किसी भी तरह के आपको घाव जो ठीक नहीं हो रहा है, बहुत दिनों से है, उसमें आपका होम्योपैथिक दवा का बहुत कमाल है। यदि आँख का भी कीचड़ आना यदि आपका नहीं जा रहा है, माइग्रेन माइग्रेन तक का भी बहुत सारे ऐसे दवा मिले मिले हैं। हम लोग दवा देते हैं माइग्रेन का, आइरिस भर अन्य दवाओं के सहयोग से माइग्रेन को भी बहुत अच्छा किया जा सकता है। तो बिना ऑपरेशन के लिए यदि आपको सलाह चाहिए तो व्हाट्सएप कर सकते हैं। आप देश के किसी कोना में क्यों ना हो, हर जगह पर होम्योपैथिक स्टोर, होम्योपैथिक चिकित्सक उपलब्ध हैं। किसी से आप अच्छे चिकित्सक से राय लेकर इन सभी बीमारियों का आप आसानी से निदान पा सकते हैं। और ऑपरेशन से शरीर को बचाइए और होम्योपैथिक दवा के प्रति विश्वास कीजिए। अच्छे चिकित्सक मिलेंगे तो आपका बीमारी अवश्य ठीक होगा। यदि अच्छे चिकित्सक नहीं मिल पाते हैं, वो किसी भी पैथ में अच्छे चिकित्सक मिलेंगे तभी कोई बीमारी ठीक होगा। लेकिन आप मोल भाव अवश्य कीजिए कि आपको सर्जरी से फ़ायदा ज़्यादा हो रहा है कि बिना सर्जरी का आपको बीमारी ठीक हो जाएगा। मुख्यतः होम्योपैथिक, एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, नेचुरोपैथी, फिजियोथेरेपी बहुत तरह का चिकित्सा पद्धति आपके देश में है। आप तुलना कीजिए कि कौन सा आपका चीप पड़ेगा। जिस तरह से सामान आप मार्केट में कोई सामान खरीदने जाते हैं, उसमें आप ज़रूर देखते हैं कि किस दुकानदार से किस कंपनी का आपको सामान लेते हैं तो आपको सस्ता पड़ता है, अच्छा पड़ता है, प्रोडक्ट वही है, क्वालिटी अच्छी रहती है। तो इसका आप ध्यान इसमें भी करें। ये नहीं कि उक्त डॉक्टर के पास गया, आपने गए, उसके बाद आपको ऑपरेशन का कोई सलाह दे दिया और आप उसी का सलाह मान लिए। नहीं, यदि आपको संतुष्टि नहीं है उस डॉक्टर से, डॉक्टर बदलिए, पद्धति बदलिए अपने। हार्ट का यदि मरीज है आपको, हो सकता है कि दवा से ठीक हो जाए और कोई किसी आप अच्छे समझ के, बड़े डॉक्टर समझ के आप चले गए हार्ट के चिकित्सक के पास में, उन्होंने आपको सलाह दे दी हार्ट के सर्जरी के लिए, तो पाँच छः लाख रुपया का काम है उसमें। हो सकता है कि दवा से भी तो ठीक हो सकता है। और यदि ज़रूरी है सर्जरी का सक्षम है तो आप पहले फिजिशियन का ऑप्शन ज़रूर अपनाइए। तो यदि किसी भी डॉक्टर के पास जाते हैं, हार्ट का ऑपरेशन कराते हैं, उसमें भी कोई ज़रूरी नहीं है कि हार्ट का ऑपरेशन सक्सेस ही होगा। कहीं ना कहीं आपको तो विश्वास करनी ही पड़ेगी और रिस्क आप ही को लेनी पड़ेगी। आप समझते हैं कि कोई आपका रिस्क दूसरा कोई ले। यदि सारा लड़ाई अगर भगवान कृष्ण जी ही लड़ लड़ लेते तो फिर अर्जुन की कोई ज़रूरत नहीं थी। लड़ाई तो आपकी ही लड़नी है, बशर्ते भगवान उसमें आपको दिशा गाइड आपको अवश्य कर सकते हैं, आपको को सही राह राह ज़रूर दिखा सकते हैं। यदि आपको भगवान पर भरोसा है, भगवान करे कि आपको तमाम तरह के कठिनाई है और उसमें आपको एक अच्छे होम्योपैथिक चिकित्सक मिल जाए जो कि बहुत कम पैसे में बिना ऑपरेशन का, बिना किसी झंझट का आपका बीमारी दूर हो जाए, तो मेरा यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद पूरा होगा और आपके कम बजट में पूरा परिवार खुश रहता है। तो यही हमारी सोच है।
और चारों तरफ आप दूर दराज में कहीं बैठे हो, निसंदेह हमारे वीडियो को आप देख रहे होंगे। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे तभी आपको लाइक करना है, डिसलाइक करना है, कमेंट करना है। यदि नहीं लगता है तो कुछ भी ना करें, उसमें हमें कुछ नहीं, आपको फ़ायदा है तभी मेरे चैनल से जुड़े। ज़बरदस्ती मेरे चैनल को ना देखें, ना शेयर करें, ना लाइक करें। यदि पसंद नहीं आता है तो ज़रूरी नहीं है कि मेरे लाइक करें और कमेंट कुछ करें, आप छोड़ सकते हैं। तो जिन लोगों को मेरा चैनल अच्छा लगता है उन्हीं लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बिना ऑपरेशन विभिन्न तरह के बीमारियों के झंझट से मुक्ति पाने के लिए और आप आगे आइए और होम्योपैथी के बारे में जानकारी लीजिए। हम हम कुछ भी कहेंगे तो आपको शायद पूरा विश्वास न हो, लेकिन आप सर्च कीजिए और समाज में आप जाइए और तरह तरह के लोगों से बातचीत कीजिए, देखिएगा होम्योपैथी के प्रति अवश्य आपको आशा मिलेगा कि हाँ कैसे कैसे कठिन बीमारियों को होम्योपैथिक दवा से ठीक किया गया है। अब मैं समझ गया हूँ कि आपको मेरी बात आज का समझ में आ गया होगा। इसी के साथ मैं आपके यूट्यूब चैनल से तत्काल विदा लेना चाहता हूँ। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत। बड़ा वीडियो होने के लिए थोड़ा हम माफ़ी चाहेंगे, छोटे वीडियो में सब चीज़ बताना संभव नहीं रह पाता है। चैप्टर बहुत विशाल है, बहुत चीज़ आपको जानकारी देनी है। Okay, bye.